नमश्कार दोस्तों, परिक्षा पॉइंट में आपका स्विडियो में हम कक्षा बार्वी के राजनीतिक विज्ञान के चैप्टर फोर अंतरास्ट्रिय संगठन के इंपोर्टेंट नोट्स और पॉइंट्स डिसकस करेंगे तो चलिए चलते हैं तो इसमें हमारा सबसे पहला टॉपिक है कि हमें अंतरास्ट्रे संगठन की क्यों जरूरत है तो अंतरास्ट्रे संगठन के रूप में अभी संयुक्त रास्ट जो है दुनिया का सबसे महत्वपून संगठन है हमारे पास और ये क्या काम करता है कि युद्ध और शांती के जि जादातर प्रॉब्लम्स को बातचीत के द्वारा सुलजाने का प्रयास कर लिया जाए शांतिपूर्ण रास्ता निकालना जाए और अंतर रास्ट्रे संगठन की इसी लिए मदद ली जाती है यह कोई शक्तिशाली राज्य नहीं है इसके अंतरगत आने वाले जो भी राज्य हैं वो ऐसे नहीं है कि बहुत पावर्फुल है यह एक संगठन है अंतर रास्ट्री है जिसका प्रमुक कार रहे है रास्ट्रों को साथ लेकर चलना और विकास कारों में आगे बढ़ना जितनी भी वैश्वित रासदियां है वैश्वित आप गृद्धी ग्लोबल बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और रास्ट्रों का जो टी का करन जैसे बहुत ही बेसिक जो कारे हैं वो कारे भी डबलो एच्चो की थुरू जो हमारा यू एनो है वो करता रहता है आगे हम पढ़ेंगे कि वैश्वित आप प्रिद्धी को रोकने के लिए और बड़ और जोगिक रास्ट्रों को सहीयोग पहुंचाने के लिए भी जो है सहीयोगत रास्ट्र संग हमेशा मदद करता है सहीयोग को बहतर कैसे किया जाए कौन सा तरीका है कि सहीयोग को बहतर किया जाए जब तक सहीयोगत रास्ट्र संग नहीं था तो कुछ मुद्दों पर निर लेकर मुहापत थोड़ी औसहमती बनी रहती थी ये रहता है कि जो भी लागत है उसका भार कौन जादा लेगा और जो भी कारे किया जारहा है उसका लाभ का बटवारा किस तरह से हुगा किस को अधिक किस को कम लाभ मिलेगा कोई अपनी बात को बात से पीछे तो नहीं हट ज उटाने में मदद मिलती है एक ऐसा रूप रेखा मनाई जाती है जिससे सदस्यों को ये विश्वास रहे कि अगर वो किसी पर्टिकुलर काम में लावद लगा रहे हैं तो सदस्य देशों को उसका फाइदा भी मिलेगा और जो बटवारा होगा कारे का वो नियायोचित होगा और समझोते में जितने भी शामिल होने वाले सदस्यों होते हैं उनको ये नियमें और शर्ते मानने होती हैं मतलब सब कुछ नियमित रूप से किया जाने लगा अगला पॉइंट है सयुक्त रास्ट संगठन का विकास किस तरह से हुआ तो पहला विश्वर युद्ध जब ह तो अंतरास्ट संगठन की मांग उठने लगी कि इस तरह के इशूज नहीं होने चाहिए या इस तरह का जगड़ा हो कैसे गया तो ये जैसे ही ये मांग उठी तो इन सभी जगड़ों के निप्टारों के लिए जो है लीग ओफ नेशिंस का संगठन एक अंतरास्ट संगठ था ये पहले बनाया गया और इसके बनने के बाद भी जो है दुष्वयुद हो गया तो ऐसा माना जाने लगा कि जो संगठन दुष्वयुद होने से नहीं रूख सका वो क्या ही विश्व की रक्षा करेगा या उसको साथ लेकर चलेगा तो इस विफलता के बाद दूसरे विश्विद के बाद 1945 में इसे स्थापित किया गया किसे सहयोक्त रास्ट संग को इसमें उस समय पे 51 देशों ने दस्तकत किये और इसकी स्थापना की गई 2011 में इसके साथ कितने सदसे देश जुड़े 193 देश इसके साथ हो गए इसका लक्षे क्या है अंतरास्ट आशानती को रोगना और रास्ट्रों के बीच जितना हो सके सहयोक्त सापित कर सकना और ऐसे देशों में सुले कराना जो एक्सपेक्टेशन्स हैं कि आगे चलकर वो किस तरह के मुद्दों पर हुए या तो समाजिक मुद्दे हुए या फिर आर्थिक अभाव के मुद्दे किसी देरास्ट्र के बीच में विद्द का कारण बगते हैं तो इस संयोक्त रास्ट्र ने जड़ से काम करना शुरू किया और जितने भी आर्थिक और समाजिक विकास वो दे सकता था देने के प्रयास आज भी जारी है और इसकी आम सभा में जो भी सदस्य देश होते हैं उनको एक वोट प्रदत होता है एक वोट एक देश और इनकी सुरक्षा परिशत के जो पांच रास्ट्रों को 27 सदस्य दी गई है अब यह 27 सदस्य देश कौन कौ से हैं यह बहुत ही important point है अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन यह पांच देश आपको जरूर से याद होने चाहेंगे संयोगत रास्ट्रों का प्रतिनिधी कौन होता है महा सचब और इस टाइम पे UN के महा सचब कौन है अन्टोनियों गुद्रेस इनको कब पद स महालने के लिए मिला 2017, एक जनवरी 2017 को इससे पहले यह क्या थे 1995 से 2002 तक पुर्टगाल के प्रधान मंतरी थे और 2005 से लेकर 2015 तक ही यह United Nations में ही High Commissioner for Refuses रह चुके थे शरणार्थियों के लिए जो High Commissioner का एक संगठन है उसमें यह रह चुके थे आगे है संयुक्त रास्ट्र की शाखाएं और एजिंसियां कितनी है तो यह जो है अभी महा सबह और सरक्षाप परिशद यह तो important है ही इसके साथ साथ WHO, UNDP, United Nations Development Program, UNHRC, United Nations Human Rights Commission, UNHCR, United Nations High Commission for Refuses, UNICEF, United Nations Children's Fund, UNESCO, United Nations Education, Social and Cultural Organization इसके अंतरगत शामिल है संयुक्त रास्ट्र की स्थापना की क्या उद्देश्य रहे तो वैश्विक सर पर होने वाली जितनी भी तरासदियां है युद्ध है, उनकुन्यंत्रन मिलाना, महामारी या जितनी भी रोग हैं आपने देखा होगा वर्ल्ड में जब COVID-19 फैल रहा था युनाइटिड नेशन्स की ही एक और्गिनाइजेशन है, WHO, World Health Organization, उसने बहुत ही सक्रिय भूमिका निभाली, विश्व के सभी आपसी मद्वीदों को बातचीत के द्वारा सुलझाना, यानि युद्ध ना हो किसी भी तरह से, और ऐसे देशों को सहीयोग प्रदान करने का ये काम करता है, युद्ध की स्तिती अगर आ जाती है, तो इसके दुष्व प्रभावों को किस प्रकार से कम किया जाए, और विश्व के जो भी देश है, वो एक दूसरे के साथ आर्थिक और समाजिक संभामनाओं को बढ़ाएं, और एक दूसरे की हेल्प करें, इन सभी म जो इसमें सबसे जाना इंपोर्टेंट है, विश्व स्वास्त संग्ठन यानि World Health Organization, विश्व में स्वास्त संबंदी जितने वे समस्याएं हैं, उन पर सहयोग और सुझाव स्पेश करती है, इसकी स्थापना का पूलती ये आप जरूर से कहीं पर लिख कर रख लेना, 7 करिया भूमे का WHO ने मिंभाई, इसका मुख्याले कहां पर है, जेनेवा, स्विचले लेंड में, ये एक्जाम में वनवर आंसर्स में जरूर पूछ लिया जाता है, भारत भी इसका सदस्य देश है, हाँ बिलकुल, विश्व स्वास्त संगठन यानि WHO सरकार के कहने पर स्व नवंबर 1946 को, कहां इसका मुख्याले है, फ्रांस के पैरस में, और इसका मुख्या और देशे है, शिक्षा, प्राकृतिक विज्ञान, समाज, मानव विज्ञान, संस्कृती और उननत विज्ञान में आगे ही और बढ़ते रहना, सदस्य देशों के भी साक्षरता का प्रस करता है, शैक्षनिक प्रसिक्षन आदी देता है, और इस तरह के अनेकों कारे, भारत को 1946 में युनेस्को का सदस्य बनाया गया, इसका एजंडा 2030, इसमें क्या है कि इस वर्ष तक, 2030 तक, जितने भी हमारे सतत्विकास के लक्षे हैं, इनको प्राप्त करना, इसे महासभा मे 2015 में अपनाया गया, इसके तहट, इंटरनेशनल जियो मंडल, वैश्विक जल आंकलन, इंटरनेशनल बेसिक साइंस प्रोग्राम आदी, चलाए जा रहे हैं, ये प्रोग्राम्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, अगला इसके पहले इस नाम से जाना जाता था, जो बच्चों के लिए क्या करता था, आपातकालीन फंड इकठा करने का काम करता था, इसका प्रमुक कारे आज के समय में क्या है, विश्व के जितने भी बच्चे हैं, उनका विकास करना, और उनके लिए पूंजी जमा करना, बच्चों के स्वास्त और उन्नती के लिए कारे किये जाते हैं, इसमें और सहाय का प्रतान की जाती है देशों की, अभी UNICEF में तक इंपॉर्टेंट अंग महासबा, सुरक्षा परिषट, अंतरहस्तरिय नियायाले, सच्चिवाले, आर्थिक और सामाजिक परिषट, न्यास परिषट, न्यास परिषट, एज यू नोओ, अब नहीं है कारे में। तो UN का सबसे important और पहला अंग है महासभा इसमें संयुक्त रास्ट्र में जितने भी सदस्य देश है वही देश जो हैं महासभा के भी सदस्य देश है जिने समान मताधिकार प्राप्त है यानि one nation, one vote इसका अधिवेशन एक साल में एक बार बुलाया जाता है जो की सितंबर महीने में उता है महासभा द्वारा क्या होता है संयुक्त रास्ट्र की जितने भी सदस्य है उनका वित्तिय यूगदान कितना है संयुक्त रास्ट्र में इसका निर्धारन कौन करता है महासभा संयुक्त रास्टर का बजट भी महासभाही तै करती है सुरक्षा परिशत के साथ मिलकर महासभाही अंतरास्टर नियायाले के जितने भी नियायदीश है उनकी नियुक्ति और निश्कासन का कारे करती है महासभा किसके साथ मिलकर सुरक्षा परिशत के साथ मिलकर किसका चोयन करती है जितने भी हमारे अंतर रास्ट्रे जो नियायले हैं उसके नियायदीश, उनकी नियुक्ति का और उनके निशकासन का कारे किसका है महासभा का अगला और बेरी इंपोर्टेंट सुरक्षा परिशत इसे संयोक्त रास्ट्रे संग की कारे पालिका कहा जाता है इसका मुख्याले कहां पर है नियुयोक में 1965 में एक चीज हुई कि इसके अस्थाई सदस्यों की संख्या 1965 से पहले क्या थी 11 जिसको बढ़ा कर कितना कर दिया गया 15 और क्या कि इसमें 5 जो है 12 सदस्यों होंगे और 12 सदस्यों की संख्या होगी 10 और सुरक्षा परिशत के 12 सदस्यों कौन है यह सब भी जानते हैं इनको वीटो पावर भी मिली हुई है अमेरिका, रूस, चेन, ब्रिटेन और फ्रांस ये देश विश्व में शानती जो है उसकी सापना करेंगे और अगर वीटो का इस्तमाल करते हैं तो ये बड़े से बड़े फैसली को भी रोग सकते हैं कैसा भी बड़ा फैसला हो अगर आस्थाई सदस्यों ने और 4 सदस्यों ने उसके फेवर में वोट किया है लेकिन किसी एक सदस्यों भी उसके अगेंस्ट वीटो का यूज कर लिया है तो वो फैसले के डिसिजिजन नहीं होगा और वो रद कर दिया जाएगा अगला है आस्थाई सदस्यों अब इसके 10 आस्थाई सदस्यों भी तो है उनका चुनाब कितने वर्षों के लिए होता है दो वर्षों के लिए और दुबारा उने देशों का तुरंत बाद चुनाब नहीं किया जा सकता क्यों? क्योंकि चुनाब के लिए विश्व के जितने भी देशा सबको मुगा प्रदान किया जाता है अब अभी भारत मालो, this is just for example, भारत मालो सुरक्षा परिशत का आस्थाई सदस्य है और दो साल उसको complete हो गए, तो अभी कुछ सालू तक वो दुबारा से आस्थाई सदस्य बनने की युगता नहीं रखता, क्योंकि सुरक्षा परिशत और देशों को भी मोका प्रदान करती ह प्रत्यकास्ताई देश के पास केवल एक ही मत होता है और इन देशों को वीटो पावर नहीं दी जाती इनकी कारे शक्तियां क्या होती है, सुरक्षा परिशत के कारे में अंतरास्टे सुरक्षा और शानती को शामिल किया जाता है इफ कोई भी रास्ट्र, इन्टरनेशनल लेवल पर सुरक्षा भंग कर ले की कोशिश करता है तो कौन से अनुचेद के द्वारा अनुचेद 41 के मार्दियम से उस पर कारवाई की जाएगी क्या कारवाई की जाएगी उसके साथ आर्थिक, कोटनेतिक या यातायात संबंदी जितने भी संबंद होंगे वो खत्म कर दिया जाएगी इन्टरनेशनल ले उसको काइंड ओफ बॉयकॉट कर दिया जाएगा इसके बाद भी यदि वो समस्या का समादा नहीं हो पाता है तो इसके अगिंस्ट क्या होगा सैनने कारवाई होगी किस अनुचेद के अंतरगत होगी 42 अनुचेद के अंतरगत ये वाली कारवाही की जाएगी आगे है 1992 में इस संरचना के विस्तार के लिए बहस देज होगी ठीक है इसमें सबसे पहली ही मांग क्या थी कि सुरक्षा परिशद की जो सदस्यों की संख्या है उसको बढ़ा दिया जाए किस तरह के देशों ने ये डिमांड करी एशिया के जो देश थे अफरिका और दक्षिन अमेरिका के देशों ने ये डिमांड रखी लेकिन पश्चिम के देशों का क्या डिमांड थी उनके अकॉर्डिंग इसके प्रशासन और जितने भी भजटी है प्रनाली है उसमें सुधारों को ना पश्चिम के देशों ने रखी कि याद रखना कि कौन-कौन से देशों ने सुरक्षा परिशत के सदस्यों की संख्या को बढ़ाने की डिमान की थी तो एशिया ने की थी, अफरिका ने की थी और दक्षिर अमेरिका ने की थी पश्चिम के देशों ने क्या डिमान की थी कि हमारे को बस बजटिया प्रणाली और प्रशासन के साथ प्रॉब्लम है ठीक है आगे है कि सुधार प्रस्ताव में क्या कहा गया सुरक्षा परिशत के जितने भी निर्ने होते हैं ऐसा माना जाता है कि वो पश्चिमे रास्ट्रों से सम्वेर उनकी हित में ये डिसिजन्स लिये जाते हैं कि हितों की सुरक्षा इन डिसिजन्स के साथ की जाती है तो 1997 में महासचिफ को उन्थे कॉफी अनन उन्होंने स्थाई और आस्थाई सदस्यों को लेकर कुछ मापदंड दिये कि कौन-कौन से देश जो है स्थाई या आस्थाई सदस्यों से बन सकते हैं वो देश होंगे जिनका सैन्ने बजट और आर्थिक रूप से वो देश जो है संपन्न होंगे और UN के बजट में उनका अच्छा खासा योगदान होगा तभी वो सुरक्षा परिशत के स्थाईया और स्थाई सदस्ये बन पाएंगे जन्संख्या की दृष्टी से बड़े होंगे और जो सुरक्षा परिशत को विश्व की विभिनता का प्रतिनिधित्व प्रदान करेंगे मतलब उनके पास बहुत सारी विराइटी औफ कल्चर और एब्रीटिंग ये सब होगा आज के समय में कौन हैंगे इस सब के लिए एलिजिबल भारत, ब्राजील, जर्मनी, जपान ये सब ही देज विश्व शक्ति के रूप में उभर रहे है और क्या डिमान कर रहे हैं कि हमें भी दो गई सुरक्षा परिशद में स्थाई सदसिता सथाई सदसिता तो सब कोई मिलती है अगला है अंतर रास्ट्रे नियायन इसका मुख्यालिय कहां पर है नीदरलेंड के हेग में और कौन से चार्टर के अंतरगत इसको बनाया गया या इसका अड़िया लिया गया सभी रास्ट्र के 14 चार्टर में से सभी रास्ट्र का कोई भी अंग मालो डिसीजन लेने के लिए किसी भी तरह का डिसीजन लेने के लिए वो कन्फ्यूज है तो सला मांगने के लिए किसके पास जा सकता है अंतर रास्ट्रे नियायायले के पास जा सकता है तो क्या अंतर रास्ट नियाय अल्य सला देने के लिए इवाद्य है? बिल्कुल भी नहीं, जरूरत ही नहीं आगर वो नहीं देना चाता तो वो नहीं देगा इसके पंद्रा जो नियाय देश है, पंद्रा नियाय देशों का चुनाव कौन करता है? महासभा करती है, सुरक्षा परिशत के साथ मिल कर करती है, किसके अधार पर? बहुमत के अधार पर करती है इनका कारेकाल कितने वर्षों के लिए होता है तो नौ वर्षों के लिए इनका कारेकाल होता है इन नियाएदीशों में से जो हैं पांस थाई सदसे रास्टों में से होते हैं और किसी भी देश के दो नियाएदीश एक साथ सेलेक्ट नहीं किये जाएंगे यह वहाँ पे strict rule है अगला है सचिवाले सचिवाले का मुख्याले कहाँ पर है सारी New York में और यह UN का एक प्रशासनिक अंग है जिसके प्रशासनिक अधिकारी को क्या कहा जाता है महासचिव कहा जाता है Present में सयुक्त रास्र के महासचिव कौन है Please comment सयुक्त रास्र के कहने पर महासचिव की नियुक्ति करती है महासचिव की नियुक्ति कितने वर्शों के लिए होती है पांच वर्शों के लिए होती है इसमें बाटे के प्रतिये के विभाग को एक उप महासचिव भी समालता है और जिसकी नियुक्ति कौन करता है महासचिप करता है अगला है हमारा आर्थिक और समाजिक परिशद जिसमें 54 सदस्य रास्ट्र है और इनका चुनाव कौन करती है महासबा किसके द्वारा बहुमत होता है यहां पर परिशद में हर सदस्य के पास एक वोट होता है और यहाँ पर नॉर्मली जो सधारन बहुमत है उसके अधार पर हतना का डिसुजन लिया जाता है हर साल जितने कितने अठारा सदस्य देश जो है अपने पत से मुक्त हो जाते हैं जिनने दुबारा चुनाव किया जाता है जिनका किसके दौरा बहुमत के दौरा बहुमत के दौरा बहुमत के दौरा बहुमत का अधार पर सीडो का जो है यहाँ पर बटवारा किया गया है प्रश्चिमी उरोप के 13 देश आ सकते हैं यहां पर और इसके बैठक जो है बर्श में दो बार कराई जाती है संयुक्त रास्रों में सुधार को लेकर भारत का क्यामत है तो संयुक्त रास्रों में सुधार में भारत ने अपने पॉइंट्स हमेशा रखें और सुधार के मामले में अपना समर्थाल हमेशा दिया है तो भारत ने युगवेन की मुझूती के लिए बात कही है उनने भारत ने कहा कि एजेंडा जो है युवेन का वो विकास होना चाहिए हमेशा से और इससे विश्व शक्ति और सुरक्षा स संक्या स्थिर है जबकि महासभा की जो सदस्य संक्या है वो बढ़ती रहती है सुरक्षा परिशत के प्रतिने देत्म मुलक्च 20 से खराब होती है तो भारत का कहना है कि सुरक्षा परिशत जो की 1965 में इसकी सदस्य संक्या बढ़ी थी बस एक बार उसके बाद सदस्य संक्या बढ़ाई ही नहीं गई तो इस तरह से जो है विकास्ट्रिल देशों के फिल्लिये कुछ काम किया ही नहीं जारा जाद तर जो है विकसित देशों का पक्ष ऐसा माना जाता है कि सुरक्षा परिशद और संयूक्त रास्ट्र के डिसिजिन्स में इन देशों का फेवर जादा किया जाता है सुरक्षा परिशद के स्थाई और अस्थाई दूनों सदस्तों के संख्या भारत चाता है कि इसमें बढ़ोतरी होनी चाहिए क्योंकि सुरक्षा परिशद की जो कारे गतिविदिया है जो कारे हैं वो बढ़ चुके है क्योंकि भारत एक लोक्तांत्रिक देश है और सबसे बड़ा लोक्तांत्रिक देश है और यूएन के बहुत सारे कारेों में भी पहल कद्म करता है हिस्सा लेता है और इसके बावजूद भी सुरक्षा परिशद का सबसे नहीं बन पाया है भारत इंतरास्रे है शानती आर्थिक शक्ती के रूप में हर तरीके से अपना अब को उभार चुका है स्यूखतरास्रों के बजट में भारत का यूगदा अब काफी ज़ादा है लेकिन स्यूखतरास्रों में साई सदस्रता के अगेंस्ट है दोस्तों आपको ये नोट्स और वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताईएगा अगर आप भी चाहते हैं कि आप ये नोट्स पढ़ें तो आप हमारी ओफिशल वेबसाइट परिक्षा पॉइंट से ये नोट्स प्राफ्ट कर सकते हैं और इसी तरह की वीडियो और इसी तरह की इन्फोमेटिब वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स पूर वाचिंग